SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के सेव करें रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे काम रूपिणी विद्यारंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ओम जय मां सरस्वती। नमस्कार दोस्तों, SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। 29 जून 2023 बृहस्पतिवार थर्सडे का दिन है। आज ईद बकरीद की छुट्टी है। इक्विटी मार्केट पूरे दिन के लिए बंद है, COMMODITY MARKET हाफ डे के लिए बंद है, लेकिन लेकिन पूरा एक्शन हो रहा है ग्लोबल मार्केट में। और वैसे भी GOLDSILVER में हाहाकार मचा हुआ है। जैसा मैंने कहा था आपको पिछले वीडियोस में, जैसा मैं आपको बता रहा हूं वैसा ही होता हुआ दिखाई दे रहा है। और मेरी बात अगर आपको लग रही है कि मैं कुछ एग्जिगरेशन कह रहा हूं, कुछ ऐसा कह रहा हूं जो मैंने नहीं कहा, तो इस वीडियो को अभी के अभी रोकिए और मेरे पिछले वीडियो देखिए। सारी तेजी खत्म हो गई, मंदी ही मंदी चल रही है और मार्केट में हमें भूचाल ही भूचाल, हाहाकार ही हाहाकार मचता हुआ दिखाई दे रहा है। Buyers blood is all over street. जो खरीदारों की पूंजी है उसको सेलर्स इस समय अपना बना रहे हैं। जैसे अक्टूबर से और अप्रैल तक का टाइम, अप्रैल मई तक का टाइम आप कहें कि बायर्स का रहा है, उसके बाद अभी जो समय है वो सेलर्स का रहा है। चार हफ्ते में उन्होंने बहुत सा जो हिसाब था वो बराबर कर लिया। और अब मैं जो लेवल बताऊंगा इस वीडियो में उसे जरूर ध्यान से समझिएगा, लेकिन उससे पहले चलते हैं और ग्लोबल मार्केट्स का अपडेट लेते हैं दोस्तों। बहुत जरूरी है because सारा एक्शन, सारा एक्शन इस समय ग्लोबल मार्केट्स में शिफ्ट हो गया है। हर कमोडिटी में केवल बिकवाली चल रही है, चाहे वो GOLD हो, SILVER हो, COPPER हो, हर कमोडिटी में आपको लाल ही लाल देखने के लिए मिल रहा है। लाली तेरे लाल की जित देखूं तित लाल, लाली देखण मैं गई और मैं भी हो गई लाल। COPPER कई हफ्तों के निचले स्तर पे, CRUDE कई हफ्तों के निचले स्तर पे, महीनों के निचले स्तर पे चल रहा है। ALUMINIUM की भी वही हालत है, GOLDSILVER की भी वही हालत है, NICKEL तो खत्म हो गया, एनजी में थोड़ी रिकवरी जरूर देखने के लिए मिल रही है और ZINC भी कई महीनों के निचले स्तर पे चल रहा है। 200 के लेवल को भी चैलेंज कर रहा है कि एक बार मैं 200 के नीचे भी जाना चाहता हूं। तो जो भी लोग पिछले डेढ़ दो तीन साल में ये सोचते थे कि गिरावट खत्म, गिरावट आती ही नहीं है, उनको अब ये समझ में आया कि 380 से ZINC 200 आ गया, COPPER 880 से 695 आ गया, इवन COPPER तो 600 तक भी चला गया था। उसके बाद GOLD 61,800 से अट्ठावन हजार, सत्तावन हजार आठ सौ तक आ गया। 4000 पॉइंट की मोटा मोटी गिरावट सॉरी तीन हज़ार पॉइंट की मोटा मोटी गिरावट हमें देखने के लिए मिल गई। SILVER की बात करें, लगभग 79,000 से 67,000 आ गया। तो मार्केट ऐसे ही चलती है, जब बाय जब सेलर्स फंसते हैं तो उनको निचोड़ती है, जब बायर फंसते हैं तो उनको निचोड़ती निचोड़ती है। ज्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं करते हैं, सबसे पहले आपको ग्लोबल मार्केट का अपडेट दे देते हैं। ALUMINIUM लगभग 0.1 परसेंट माइनस है। COPPER की बात करें तो COPPER लगभग लगभग पॉइंट वन टू परसेंट माइनस है। CRUDE की बात करें तो पॉइंट थ्री सेवन परसेंट माइनस है। GOLD एक्शन बहुत ज्यादा यहां पर है, पॉइंट फोर फाइव परसेंट माइनस आपको GOLD ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। SILVER की बात करें तो आधा परसेंट से ज्यादा की कमजोरी हमें SILVER में आती हुई दिख रही है और ये कमजोरी हो सकता है कि आने वाले समय में आपको बढ़ती हुई दिखाई देगी। LEAD के अंदर लगभग एक परसेंट की गिरावट होते हुए दिखाई दे रही है। वहीं पे NICKEL को छोड़ दीजिए, NICKEL तो खत्म ही हो गई है। नेचुरल गैस की बात कर लेते हैं, आधा परसेंट की तेजी देखने के लिए मिल रही है। ZINC की बात करें तो पौना परसेंट की तेजी देखने के लिए मिल रही है। ये भी एक समय पर 2380 के लेवल पे चला गया था, मतलब लगभग डेढ़ परसेंट से ज्यादा की तेजी थी। वो तेजी अब घट के लगभग पौना परसेंट की, पॉइंट एट परसेंट की रह गई है। डॉलर इंडेक्स वो वजह जिसकी वजह से GOLD में लगातार हमें गिरावट देखने के लिए मिल रही है। डॉलर ने 100 के लेवल को, 100 के लेवल को डिफेंड किया और उसी की वजह से हमें डॉलर के अंदर एक ठीक ठाक रिकवरी पॉइंट टू टू परसेंट पे चल रहा है। 102.77 की वैल्यू है। डाउ जोन्स फ्यूचर की अगर हम बात करें तो 0.04 परसेंट यानी फ्लैट टू पॉजिटिव है। वहीं रुपया लगभग 0.07 परसेंट नेगेटिव है। ये जरूर सपोर्ट करेगा जब शाम को हमें COMMODITY MARKET ओपन होते हुए दिखाई देंगे। लेकिन अगर ये वीकनेस और इंटेंसिफाई होती है, अगर जो GOLD है वो GOLD का स्पॉट अगर 1900 डॉलर को भी तोड़ने में कामयाब हो जाता है तो 1890 लेवल्स के डॉलर भी डॉलर के लेवल भी ओपन हो जाएंगे। वहीं पे अगर मैं SILVER की बात करूं तो SILVER तेईस डॉलर बीस सेंट को बहुत कोशिश के बाद भी क्रॉस नहीं कर पा रहा है और वो एक इंपॉर्टेंट हर्डल सामने आ रहा है। निफ्टी ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। निफ्टी का फ्यूचर जो एसजीएक्स का फ्यूचर है वो भी और तेज होता हुआ ही हमें देखने के लिए मिल रहा है। तो पूरी मार्केट में तेजी ही तेजी, सॉरी निफ्टी और बैंक निफ्टी के अंदर तेजी ही तेजी और वहीं COMMODITY MARKET के अंदर गिरावट ही गिरावट आते हुए दिखाई दे रही है। एक बार आपको चार्ट पर लेकर चलते हैं और दिखाते हैं कि किस तरह से गिरावट हावी हुई। एक जरा आप इस चार्ट को देखिए, ये जो चार्ट आपको दिख रहा है ये वाला, मैं इसको हाईलाइट करता हूं। देखिए ये हुआ है आपका ग्रीन पूरा, और अब मुझे लगता है कि कुछ कुछ बड़ी बात नहीं है कि रेड की भी छवि आपको यहां पर आए, यहां से एक सपोर्ट ले, यहां तक जाए और वापस गिरता हुआ दिखे। तो ये जो कैंडल्स बन रही हैं, ये जो पैटर्न बन रहा है वो कुछ कुछ इस तरह का बन रहा है। और ये बड़ी बात नहीं है कि जैसे हमें तेजी एकदम स्ट्रेट होती दिखी थी, गिरावट भी स्ट्रेट होती हुई दिखाई दे।
जिन लोगों को ये लग रहा होगा कि GOLD की गिरावट खत्म हो जाएगी, एकदम से एंड हो जाएगी, उनको थोड़ा सा मैं बोलूँगा सावधान रहिए, थोड़ा सा सावधान रहिए, थोड़ा मार्केट को सावधानी से अप्रोच करिए। मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि ये गिरावट और इंटेंसिफाई हो सकती है। Let me tell you very clearly कि मुझे ये लगता है, देखिए यहाँ पर सेलिंग करना थोड़ा रिस्की तो है, बट अगर ट्रेंड की बात करें तो जैसे यहाँ पर बाइंग करना रिस्की था बट बाइंग ने पैसा दिया, उसी तरह हो सकता है कि यहाँ पे सेलिंग करना रिस्की हो, लेकिन हमें अभी और सेलिंग होती हुई दिखाई दे। जो सपोर्ट्स हैं वो इंपॉर्टेंट सपोर्ट हमें नज़दीक में आते हुए दिखाई देंगे अगर हम यहाँ चलें तो। देखिए अगर मैं डेली के हिसाब से बात करूँ तो डेली में ये एक सपोर्ट लाइन मैंने ड्रॉ करी हुई है। आज अगर ये सपोर्ट लाइन ब्रेक हो जाती है, गैप डाउन मिल जाता है, तो फिर मार्केट नेगेटिव हो जाएगी और ज़्यादा नेगेटिव हो जाएगी। जी हाँ, और ज़्यादा। देखिए ये वाली लाइन को गौर करिए, ये मैंने मार्क किया हुआ था और मार्केट बार बार इसको होल्ड कर रही थी, बार बार इसको होल्ड कर रही थी, लेकिन अगर ये इसके नीचे ब्रेक कर जाती है तो चीज़ें बहुत नेगेटिव हो जाएंगी GOLD के लिए भी। तो थोड़ा सा मेंटली प्रिपेयर रहिए उसके लिए। यहाँ पर भी आप देखेंगे अगर ये नेगेटिव हो जाती है तो फिर मार्केट इसके नीचे निकल जाती है, तो लगभग पाँच सौ हज़ार पॉइंट और नीचे GOLD जा सकता है इसके नीचे अगर सस्टेन, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लाइन है, बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लाइन है। और अब रेजिस्टेंस जो है वो बहुत सारे हैं, अट्ठावन हज़ार दो सौ, अट्ठावन छः सौ पचास, अट्ठावन आठ सौ, उनसठ हज़ार दो सौ, बहुत से रेजिस्टेंस हैं। और फाइनल रेजिस्टेंस तो आपको पता ही है, ये होता है 50 डे का मूविंग एवरेज। अभी उसके बहुत नीचे घुस गई है। एक बार जब इसने यहाँ पे तोड़ा ना, इसको यहाँ पर तोड़ा, फिर ये जो टच जरूर इसने किया बट सस्टेन नहीं कर पाई, और आप देखेंगे घुसती चली गई। और यही चीज़ों का अध्ययन जो भी मार्केट को लॉन्ग टर्म में समझना चाहते हैं उनको इनका अध्ययन जरूर करना चाहिए, पैटर्न्स को समझना चाहिए। पैटर्न को समझेंगे तो पेशेंस आएगा। मार्केट दिन के हिसाब से और मिनटों के हिसाब से नहीं चलती है, मार्केट चलती है पैटर्न के हिसाब से। वो पैटर्न हो सकता है कि 10 दिन में कंप्लीट हो जाए, 15 दिन में कंप्लीट हो जाए, कई बार वो महीना। तो जो स्विंग ट्रेडर होते हैं वो पेशेंस रखते हैं। मुझे पता है सारे ट्रेडर्स एक तरह के नहीं होते और होने भी नहीं चाहिए, लेकिन जो बड़े ट्रेड्स बड़े, बड़े टाइम के लिए ट्रेड करते हैं वो कम ट्रेड में ज़्यादा मुनाफा भी कमाते हैं और वो मार्केट को बार बार दिन भर देखते भी नहीं है, क्योंकि उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि सौ रुपए की वोलेटिलिटी से क्या हो रहा है, दो सौ रुपए की। छोटा ट्रेडर होता है वो हर पचास रुपए पे अपने चालीस रुपए ढूंढने लगता है, लेकिन बड़ा ट्रेडर वो नहीं करता। बड़ा ट्रेडर दो हज़ार तीन हज़ार पॉइंट की मूवमेंट को टारगेट करता है, पैसा रखता है, सही क्वांटिटी में ट्रेड करता है और वो पोजीशन को होल्ड करता है और 99% टाइम वो अच्छे प्रॉफिट के साथ ही एग्जिट करता है। तो GOLD में आप देख सकते हैं पैटर्न बिल्कुल ही नेगेटिव है, बिल्कुल नेगेटिव है, कोई जान नहीं दिखाई दे रही है। हाँ, एक जो मैंने आपको सपोर्ट बताया है वो ज़रूर इंपॉर्टेंट है और इस वीकली एनालिसिस वीडियो में मैंने आपको कुछ लोअर सपोर्ट्स बताए थे। मुझे लगता है मार्केट उन लोअर सपोर्ट्स को टेस्ट करने की शुरुआत कर चुकी है।
मोस्ट प्रोबेबली शाम को वो और टेस्ट हो जाएँगे और यहाँ से भी अभी सत्तावन हज़ार चार सौ तक के रास्ते मार्केट के लिए खुले हो सकते हैं। और ज़्यादा डिटेल के लिए आप मेरा वो वाला वीडियो देख लीजिए जो मैंने वीकली एनालिसिस पे बनाया है। SILVER अगर आप देखेंगे तो SILVER के अंदर भी गिरावट इंटेंसिफाई होते हुए दिख रही है 22.71 कल जो लो बना था SILVER के अंदर लगभग जो है, एक मिनट, हम्म, इसको एडजस्ट कर लेते हैं जरा। हम्म, तो जो लो बना था उसको देखते हैं। ये है SILVER का चार्ट, देखिए ये जो SILVER में रो लो बना था वो ये वाला लो था, इसका 22.60 का लो था और अभी जो लो बना है वो 22.71 का लो बना है। तो बहुत बड़ी बात नहीं है कि SILVER ड्रिफ्ट करते करते इस लो तक चला जाए, क्योंकि GOLD जो है वो ऑलरेडी अपने लो के तरफ जा चुका है, GOLD अपने लो की तरफ जा चुका है। तो ये बहुत बड़ी बात नहीं होगी कि SILVER भी अपने लो की, ये अगर GOLD देखेंगे तो कल जो GOLD ने लो बनाया था उसी के पास ट्रेड कर रहा है। अगर 1900 डॉलर्स को GOLD तोड़ देता है तो 1890 तक के लेवल्स इमीडिएटली ओपन हो जाएँगे उसके लिए, जो रिसेंट टाइम का लो था। देखिए इसको भी मैं इसको एक काम करते हैं, ओपन इन न्यू विंडो। देखिए ये अगर मैं GOLD पे ध्यान दिलाऊं आपका तो आप देखिए जो पिछली बार जहाँ से मार्केट घूमी थी ना, ये देखिए ये, ये यहाँ जाके ये हमें एक करेक्शन देखने के लिए मिला था और मार्केट कहाँ तक आई थी, 1807 तक आई थी और फिर यहाँ से हमें घूमती हुई दिखाई दी थी। ये देख रहे हैं आप। तो एक जो सपोर्ट है वो ये है, ये वाला। अगर ये सपोर्ट ब्रेक हो जाता है 1891, ये, ये सॉरी 1891 ये वाला देखिए जो मैं खींच रहा हूँ, यहाँ से इसको टेक्निकल पे करके थोड़ा बड़ा करते हैं कि आपको मैं सही से समझा सकूँ, या यहाँ से समझा देता हूँ। कहाँ गया फॉरेक्स, देखिए मैं जिस लो की बात कर रहा हूँ उसको आप समझिए। ये, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये वाला और ये वाला, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, ये की 1890। अगर ये लेवल अप्रोच होगा और अगर ये ब्रेक हो जाता है, ये इसके नीचे चला जाता है, तो फिर बहुत बड़ी बात नहीं है कि स्ट्रेट अवे मार्केट के लिए जो सपोर्ट बन जाए वो 1860 का बन जाए, और 1860 ब्रेक हो जाएगा तो फिर ये जो है मार्केट 1815 और उसके नीचे 1800 तक भी जा सकती है। 1800 का लेवल जो आएगा वो आएगा 55,000 के लेवल के पास। समझिए, यहीं से मार्केट रिकवर करी थी। ये जो आपको पूरा पैटर्न दिख रहा है ना, ये वाला पैटर्न जो दिख रहा है, ये फिफ्टी फिफ्टी एट एट फिफ्टी तक गया था। उसके बाद जो ये आपको गिरावट दिख रही है फिफ्टी एट एट फिफ्टी से फिफ्टी फोर सेवन फिफ्टी तक आई थी, और ये फिफ्टी फोर सेवन फिफ्टी के बाद जो आपको तेजी दिख रही है ये मार्केट को सिक्सटी वन एट फिफ्टी तक लेकर गई थी। मैं चार्ट आपको फॉरेक्स का दिखा रहा हूं और बात कॉमेक्स की कर रहा हूं इस पर। अब क्या हो रहा है कि यही जो गिरावट है इसमें ये एक सपोर्ट मैंने आइडेंटिफाई किया है, ये का मतलब 1819, 1885 के आसपास ये ब्रेक हो जाता है तो 1860 के आसपास, और अगर ये ब्रेक हो जाता है तो फिर स्ट्रेट अवे 1820 और 1799 तक के सपोर्ट्स मार्केट के लिए ओपन हो जाएंगे। तो I will not be surprised if gold will keep on breaking these levels. ऐसा मुझे एक अंदेशा, एक आहट सी लग रही है। क्या होगा कहना मुश्किल है। ये सपोर्ट्स होल्ड होंगे तो वहां पे आप बाइंग का रिस्क जरूर ले सकते हैं, लेकिन किसी भी सपोर्ट पे अगर आप बाइंग करते हैं तो वहां पर एक स्टॉप लॉस जरूर डाल लीजिए to protect your position, so that market अगर उस तरफ ज्यादा निकल भी जाए तो आपको हार्म ना हो। और इस वीडियो को अभी बनाने का जो मेन मकसद था ना, वो यही था कि हाहाकार मचा हुआ है, जो बाय में बेचारे फंसे हुए हैं, they keep on adding their position by thinking कि अब मार्केट कभी भी जो है नीचे नहीं और जाएगी और वापस हमें पैंसठ हज़ार चौंसठ हज़ार के जो सपने देखे थे हमने, इक्कीस डॉलर, इक्कीस सौ डॉलर, बाईस सौ डॉलर, पच्चीस सौ डॉलर, वहाँ पर मार्केट आ ही जाएगी। तो ये साथ ही साथ जो सेलिंग करने की सोच रहे हैं, इस नीचे रेट्स पे सेलिंग करने की सोच रहे हैं, देखिए ट्रेंड नेगेटिव है, सारे ट्रेंड नेगेटिव हैं, लेकिन साथ ही साथ मार्केट अपने सपोर्ट्स के तरफ भी जा रही है, मार्केट ओवरसोल्ड भी हो रही है, तो थोड़ा सा कॉशन रखना जरूरी है, क्योंकि किसी भी सपोर्ट से हज़ार एक पॉइंट का बाउंस बैक आना कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं, दो परसेंट का बाउंस बैक आना, तीस चालीस डॉलर का बाउंस बैक आना GOLD के लिए कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। तो एक छोटा ट्रेडर जो जोश में होता है कि अरे ये तो रोज गिर रही है, दस दिन से देख रहा हूँ रोज गिरती जा रही है, आज मैं करता हूँ अपना पांच लॉट डाल देता हूँ, और पता चला उसने पांच लॉट डाले और वो दो हज़ार पॉइंट चली गई, तो क्या पांच लाख रुपए आप लॉस देख सकते हो, लॉस सह सकते हो? ये बहुत ही जरूरी आपके लिए होगा। तो प्लीज इस चीज को सोच समझ के ही आप ट्रेडिंग करें, ये आपके लिए मायने रखेगा। ठीक है, तो सपोर्ट्स मैंने आपको बता दिए। वहीं अगर आप SILVER देखेंगे तो SILVER की हालत थोड़ी सी GOLD से थोड़ी सी GOLD से ज़्यादा बुरी है। SILVER अपने सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा है और मुझे लगता है कि अगर इसी तरह से SILVER में सेलिंग इंटेंसिफाई होती है तो SILVER कहाँ जाके रुकेगा ये कहना मुश्किल है। ये देखिए, ये वाला एक लेवल मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ जो कि 20 तारीख को बनाया है 21.22.14 का। मार्केट अगर इस लेवल के ऊपर कैंडल क्लोज करे, यानी कि 23.05, और मैंने आपको रेजिस्टेंस दिया है 23.20 का, अगर 23.20 के ऊपर हमें कैंडल्स क्लोज होते हुए दिखेंगी तो हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि मार्केट थोड़ी और ऊपर जाएगी। अदरवाइज SILVER अगर ये सपोर्ट भी तोड़ देता है तो 22.22.6 का भी सपोर्ट अगर तोड़ देता है तो बहुत बड़ी बात नहीं है कि SILVER वापस 22 डॉलर के सपोर्ट को टेस्ट करने चला जाएगा, जो सामने दिख रहा है। फिर से मैं कहूंगा, अगर एक लाइन में मुझे आप ट्रेंड की बात करने के लिए बोलेंगे तो GOLD और SILVER दोनों के ट्रेंड नेगेटिव हैं। अगर आप बाय ऑन डिक्लाइन कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस जरूर रखिए, मेंटेन करिए, बुराई नहीं है, सपोर्ट के पास बाय करिए, लेकिन स्टॉप लॉस जरूर रखिए। सपोर्ट्स मैंने आपको SILVER और GOLD के दोनों बता दिए हैं और मार्केट की कंडीशन क्या है ये भी मैंने आपको समझा दी है। नेगेटिविटी हर तरफ छाई हुई है, मतलब हम बात कर रहे हैं और मार्केट गिर ही रही है। आप देखेंगे आधा परसेंट नेगेटिव हो गया है GOLD और लगभग आधा परसेंट से ऊपर नेगेटिव हो गया है SILVER. COPPER भी जो थोड़ा बहुत पॉजिटिव में दिख रहा था वो भी नेगेटिव होना शुरू हो गया। ये तो खैर नेगेटिव था ही था। ये दो COPPER हैं, ये एलएमई का है और ये यूएस मार्केट का है, कॉमेक्स का COPPER है, ठीक है। तो ये था अपडेट। वीडियो अच्छा लगा हो, थोड़ा बहुत भी आपको मजा आया हो वीडियो देखने में, इंफॉर्मेशन मिली हो, तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और फिर से मेरा एक ही रिक्वेस्ट है आप सभी से, कुछ भी करिए सोच समझ के करिए, कुछ भी करिए, बाय करिए सेल करिए, वीडियो किसी का भी देखिए, मेरा देखिए, किसी और का देखिए, लेकिन पैसा आपका है तो डिसीजन लेने से पहले अपना खुद का एनालिसिस जरूर करिए, चाहे आप किसी से भी राय लें, कोई कितना भी क्वालिफाइड क्यों ना हो, लेकिन रिस्क आपका है, पैसा आपका है, तो कोशिश करिए थोड़ा बहुत आपको भी वो चीजें समझ में आए। मुझे अभी भी ये लगता है कि जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो अगर होल्ड होते हैं तो मार्केट में भूचाल आएगा और अभी और आएगा, और कुछ दिनों बाद ये वायरस हमें इक्विटी में भी फैलता हुआ दिखाई दे सकता है। जैसे ही टॉप कंफर्म हो जाएगा, निफ्टी में एक टॉप बन जाएगा, तो हो सकता है कि वहां से हमें एक तेज गिरावट निफ्टी के अंदर भी देखने के लिए मिले, लेकिन उसकी बात वहां करेंगे क्योंकि उसका चार्ट सामने रख के करेंगे, यहां पर कंफ्यूज करने का कोई मतलब नहीं है। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो Angel Broking में इस वीडियो के लिंक में Angel Broking का लिंक दिया हुआ है, एंजल वन का लिंक दिया हुआ है, उसमें जाके अकाउंट खोल लीजिए। फ्री ACCOUNT OPENING है, फॉर्म भर दीजिए, आपको 21 Magical CANDLESTICK का कोर्स फ्री में मिल जाएगा। उसके अलावा टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको फ्री मिलते रहते हैं। और इसी तरह अपना प्यार आशीर्वाद साथ हमारे साथ बनाए रखें। बहुत जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।